Hello friends, classes4You YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लेके आए हैं 11 अप्रैल 2021 के most important current affair questions. Video के सारे क्वेश्चंस सेलेक्टेड लिए गए हैं जो कि आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। वीडियो की pdf फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का अपना first question. Question number one, Chhattisgarh सरकार ने किसे वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया है? ऑप्शन है Mithali Raj, B Dutee Chand, C Naina Roy, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है दुती चंद। भारत की महिला धाविका दुती चंद को छत्तीसगढ़ सरकार ने वीरनी पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है। दुती चंद को जकार्ता एशियाई खेलों में 100 मीटर और 200 मीटर में रजत पदक जीतने के उपलक्ष्य में छत्तीसगढ़ सरकार ने उन्हें वीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया है। इससे पहले 2019 में उन्होंने इटली में आयोजित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी खेलों में स्वर्ण पदक जीता था और ऐसा करने वाली वह भारत की पहली महिला एथलीट भी बनी थी। इसमें बात छत्तीसगढ़ राज्य की हुई है, तो आइए छत्तीसगढ़ राज्य के बारे में हम जान लेते हैं। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर, जिसका नया नाम अटल नगर रखा गया है। छत्तीसगढ़ राज्य में 28 जिले हैं। इसकी राज्य भाषा हिंदी और छत्तीसगढ़ी है। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन 1 नवंबर सन 2000 में हुआ था। छत्तीसगढ़ के राज्यपाल अनुसुईया उइके हैं और इसके मुख्यमंत्री वर्तमान में भूपेश बघेल हैं। छत्तीसगढ़ राज्य की विधानसभा में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 और लोकसभा में 11 सीटें हैं। नेक्स्ट, सीआरपीएफ शौर्य दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है 7 अप्रैल, बी 4 अप्रैल, सी 9 अप्रैल, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है 9 अप्रैल। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने 9 अप्रैल 2021 को बहादुर पुरुषों और महिला को श्रद्धांजलि देने के लिए अपना शौर्य दिवस मनाया है। यह दिन 1965 में सीआरपीएफ की एक छोटी सी टुकड़ी के द्वारा गुजरात के कच्छ के रण में स्थित सरदार पोस्ट में बड़े आक्रमणकारी पाकिस्तानी सेना को हराने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने 9 अप्रैल को अपना छप्पनवां सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया है। फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है, उनको हम जल्दी से कवर कर लेते हैं। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी एम ए गणपति को राष्ट्रीय सुरक्षा दल का महानिदेशक और कुलदीप सिंह को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का महानिदेशक नियुक्त किया गया है और भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat हैं। भारतीय थल सेना के प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे हैं। नौसेना प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह हैं और वायुसेना प्रमुख एयर मार्शल राकेश कुमार सिंह भदौरिया हैं। और फ्रेंड्स, जितने भी अप्रैल महीने में महत्वपूर्ण दिवस हैं उन सभी को हम कवर कर लेते हैं। 1 अप्रैल को ओडिशा स्थापना दिवस मनाया जाता है। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस मनाया जाता है। 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस नेशनल पैड डे मनाया जाता है। 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस मनाया जाता है। 17 अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस मनाया जाता है। 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है।
तेईस अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस मनाया जाता है। पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस और विश्व पशु चिकित्सा दिवस मनाया जाता है। छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है और अट्ठाईस अप्रैल को काम पर सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए विश्व दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नरेंद्र सिंह तोमर ने किस राज्य में मधु क्रांति पोर्टल और नफेड के हनी कॉर्नर को लॉन्च किया है? Option A New Delhi, B Varanasi, C Hyderabad, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है नई दिल्ली। नरेंद्र सिंह तोमर ने नई दिल्ली में मधु क्रांति पोर्टल और नफेड के हनी कॉर्नर को लॉन्च किया है। मधु क्रांति पोर्टल और नफेड के हनी कॉर्नर खोलने का मुख्य उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि करना, रोजगार सृजन और निर्यात में वृद्धि करना रखा गया है। Next, airport authority of India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option A Suresh Rajan, B Mukesh Mahajan, C Dinesh Rawat, D Sanjeev Kumar. इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है संजीव कुमार। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी ने संजीव कुमार को एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। संजीव कुमार 1983 बैच के महाराष्ट्र केंद्र के आईएएस अधिकारी हैं, जो कि वर्तमान में महाराष्ट्र राज्य के राज्य आयुक्त के पद पर नियुक्त हैं। संजीव कुमार इससे पहले जलापूर्ति और स्वच्छता, ऊर्जा एवं उद्योग विभाग एवं विभिन्न मंत्रालयों के विभागों में भी काम कर चुके हैं। इसमें बात महाराष्ट्र राज्य की हुई है, इसके बारे में हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं। महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र राज्य के वर्तमान में गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। महाराष्ट्र राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और महाराष्ट्र राज्य के उप मुख्यमंत्री अजित पवार हैं। महाराष्ट्र राज्य की विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं और विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? Option A Ashutosh Bhardwaj, B Ravish Raghavan, C Mukesh Khanna, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है आशुतोष भारद्वाज। प्रसिद्ध हिंदी गद्य पत्रकार और आलोचक आशुतोष भारद्वाज को प्रसिद्ध देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। राजेंद्र कुमार और नंद किशोर आचार्य की चयन समिति ने आशुतोष भारद्वाज को उनकी पुस्तक पितृवध के लिए देवी शंकर अवस्थी 2020 पुरस्कार दिया है। यह पुस्तक अंग्रेजी में द डेथ ट्रैप के नाम से प्रकाशित है। आशुतोष भारद्वाज एक विदेशी अंग्रेजी पत्रकार हैं जो कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों में अपनी पुस्तक को प्रकाशित करते हैं। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे ने वर्ष 2021-22 में कितने करोड़ रुपए की स्क्रैप बेचकर अधिकतम बिक्री की है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है चार हज़ार पाँच सौ तिहत्तर करोड़ रुपए। नेक्स्ट, किस राज्य ने सप्ताह में पाँच दिन काम करने का निर्णय लिया है? ऑप्शन है Bihar, B Rajasthan, C Madhya Pradesh, D Gujarat. इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए सप्ताह में पाँच दिन काम करने के प्रस्ताव को पारित किया है। शिवराज सिंह चौहान ने इमरजेंसी मीटिंग के तहत सभी सरकारी दफ्तरों को शनिवार और रविवार को बंद करने का निर्णय लिया है। इसमें बात मध्य प्रदेश राज्य की हुई है। मध्य प्रदेश राज्य के बारे में हम जान लेते हैं।
मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश राज्य में बावन जिले हैं। राज्य भाषा मध्य प्रदेश की हिंदी, सिंधी और बुंदेली है। मध्य प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जो कि भाजपा पार्टी से हैं। मध्य प्रदेश के लोकसभा में उनतीस सीटें हैं और राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं। इसकी स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। और अब बात मध्य प्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों की कर लेते हैं। पहला है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। इसका क्षेत्रफल लगभग 543 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है और इसकी स्थापना हुई थी 1981 में। दूसरा सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका क्षेत्रफल लगभग 525 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है और इसकी स्थापना हुई थी 1983 में। सतपुड़ा नेशनल पार्क में कृष्ण मृगों की संख्या अधिक पाई जाती है। तीसरा है कान्हा केसली राष्ट्रीय उद्यान। इसका क्षेत्रफल लगभग 940 वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है और यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी है। इसे 1933 में अभ्यारण्य तथा 1955 में नेशनल पार्क बनाया गया था। इस राष्ट्रीय उद्यान में बारहसिंगा, चीतल, चिंगार, बाघ, तेंदुआ और भाली आदि जानवर पाए जाते हैं। यहाँ पर हालो घाटी तथा बंजर घाटी प्रमुख दर्शनीय स्थल भी हैं। अगला है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। इसका क्षेत्रफल लगभग चार सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है और इसकी स्थापना 1968 में हुई थी। इस राष्ट्रीय उद्यान में सफेद शेर पाए जाते हैं और यह बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला नाविक कौन बनी है? Option A Neha Ranaut, B Nethra Kumanan, C Jyoti Singh, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है नेत्रा कुमानन। टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला नाविक नेत्रा कुमानन बनी है। नेत्रा कुमानन ने ओमान में आयोजित एशियन क्वालिफायर्स में लेजर रेडियल इवेंट में टॉप कर चैंपियनशिप को फिनिश करते हुए यह नया इतिहास रचा है। नेक्स्ट, किसने एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है? ऑप्शन है PM Modi, B Ramesh Pokhriyal Nishank, C Narendra Singh Tomar, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है पीएम मोदी ने। पीएम नरेंद्र मोदी ने एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक का नवीनतम संस्करण औपचारिक रूप से लॉन्च किया है। एग्जाम वॉरियर्स नामक पुस्तक मानसिक स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी की भूमिका और समय प्रबंधन जैसे विषय पर जागरूकता बढ़ाने वाली एक अहम पुस्तक है। एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक को पहली बार 2018 में 15 भाषाओं में प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन भी है। अमेरिकी पुरुष हॉकी टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? Option A Suresh Nehra, B Vinod Dhawan, C Naresh Shukla, D Harinder Singh. इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है हरिंदर सिंह। पूर्व भारतीय हॉकी टीम के कोच हरिंदर सिंह को अमेरिकी पुरुष टीम के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया है। भारतीय हॉकी टीम के कोच हरिंदर सिंह ने भारतीय राष्ट्रीय पुरुष और राष्ट्रीय महिला दोनों टीमों को कोचिंग दी है। हरिंदर सिंह को वर्ष 2012 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसमें बात हॉकी की हुई है। हॉकी के बारे में हम जान लेते हैं। हॉकी इंडिया की स्थापना 20 मई 2009 में हुई थी और हॉकी इंडिया के वर्तमान में अध्यक्ष ज्ञानेंद्र निगोबम हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की स्थापना हुई थी 7 जनवरी 1924 को। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के अध्यक्ष है वर्तमान में नरेंद्र बत्रा। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो आज का अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।